बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, बोलो श्री पन्ना धाम की जय, बोलो श्री सुंदर साथ की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान प्राण प्रियतम धाम दुल्हा राज रसिक के कोमल नूरी चरणार बिंद में कोटान कोट प्रणाम जी। श्री बीतक साहब डे 136 यानी 136वां दिन। क्या कहते हैं श्री बीतक साहब? बार बार पुकार कर रहने की पुकार भी कर रही हैं और कह रही हैं इस तारतम ज्ञान के उजाले को फैलाइए सुंदर साथ जी, कोई ना रुकिए, बिल्कुल नहीं शर्माइए, ये नहीं सोचिए मुझे कितना आता है, जितनी इंफॉर्मेशन आपके पास है उनको दीजिए और फिर आगे के कॉन्टेक्ट्स उनको दीजिए। यदि आगे का मुझे इतना ही पता है, आगे का जानना है तो इनसे कॉन्टेक्ट कीजिए। जिसके भी पास तारतम ज्ञान का प्रकाश हो वो दूसरे के हृदय में इसका उजाला फैलाए। ये हमारा परम कर्तव्य है सुंदर साथ जी, क्योंकि हम वहां कॉल करके आए हैं धामधनी से, उसको निभाना है। आइए चलते हैं, बहुत सुंदर प्रसंग ये आज आने वाला है, तो आइए चलते हैं पहले दीप्ति बेन के खारबिन से अति सुंदर वाणी गायन का आनंद लेते हैं। प्रणाम जी, प्रणाम जी दीप्ति बेन भी तो थे जी। प्रणाम जी दीप्ति कुंभानी जी, सूरत सुंदर साथ, प्रणाम जी।
जी प्रणाम जी, प्रणाम जी सोनिया दीदी।
प्रणाम जी।
प्रणाम।
आपका नेट थोड़ा थोड़ा सा नेट आपका वीक चल रहा है, अगर बीच में Rajji करेंगे ऐसा नहीं होगा, पर यदि बंद हुआ तो फिर मैं आपको म्यूट कर दूंगी जी।
शुरू करूं?
प्रणाम जी, आप शुरू कीजिए।
बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय, राम के धनी की जय। बायरे देहलो मायो गेहली बात करे, एहने कोई तमे वारो, एहने कोई तमे वारो।
દૂર જન દેખતા અમને બોલાવે બાયરે જને તારો રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. નીતયુઠી આંગણ દિયો બાયરે જકરિયા મારી રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. લોક માહે લજ્જા પામું બાયણે હું કોઈ નારી રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. ના શાંતિ કયો હે ના છૂટું એથી બાયરે બાંધે આવી રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. હું જાણું રખે સાસુડી સાંભળી બાયરે થાકી કહે કહે વરાવી રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. વારતા વલગતા ને બાયરે જોડે સાઈડા લીધા રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. કહે મહામતી સોળની સખીઓ, વાલે એણે પેલે ગણના કીધા રે, એહને કોઈ તમે વારો, એહને કોઈ તમે વારો. બાયરે हालो गेहली बात करे रे, एहने कोई तमे वारो, एहने कोई तमे वारो। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, बहुत सुंदर भाव। एक बार आपने ईयरफोन्स निकाल के बोल के देखिए, बहुत सुंदर, अति सुंदर। धनी जी की बहुत मेहर है आप पे। आपने ईयरफोन्स लगाए हुए हैं सखी जी? आप एक बार उतार के, एक बार उतार के बोलिए जी।
हाँ हाँ।
अब बोलिए, एक लाइन सिर्फ, पहली पहली पंक्ति
बायरे गेहलो वालो गेहली बात करे एहने कोई तमे वारो,
जी।
एहने कोई तमे वारो।
जी प्रणाम जी, बहुत सुंदर। आगे से हो सके तो ईयरफोन उतार के ही बोलिएगा, ज्यादा क्लियर आवाज आ रही थी। पर आपके प्रेम भरे भाव पूरे पूरे हम सब सुंदर साथ तक पहुंचे। सूरत की धरती पे ही हम अभी हैं श्री बीतक साहब के माध्यम से, और सूरत की धरती से ही जब ये बहुत प्यारे वाणी गायन आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी, अति सुंदर प्रणाम जी,
कोटि कोटि प्रणाम।
प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी चलते हैं हमारी प्यारी श्री बीतक साहब। अति सुंदर जो प्रसंग चल रहे हैं, आपको पता है ना हम कहाँ पे हैं सुंदर साथ जी अभी। तो सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहूंगी, एक बहुत सुंदर सेवा की वैकेंसी निकाली गई थी, परसों निकाली गई। डू यू नो सुंदर साथ जी, सुबह सुबह ऐसे विचार आया, कुछ अंदर अंदर से कुछ कुछ ताना बाना सा चल रहा था, अचानक से जुड़ गया एक दिन पहले से। जो निकाली गई केवल एक या दो सुंदर साथ चाहिए थे, बट एक्सपर्टीज सुंदर साथ ऑलमोस्ट टेन के अभी तक कॉल्स आ चुके हैं, जो कहाँ कहाँ कार्य करते हैं। कोई बिहार में रहता है, कोई पुणे में रहता है, तो कोई यूएस में रहता है, तो कोई कहाँ, जिनको हमने कभी देखा भी नहीं हुआ। थैंक यू सो मच सुंदर साथ जी, आपका कितना आभार किया जाए उतना कम है। पर अब ये कारवां अब रुकेगा नहीं, एज रिक्वायर्ड ये वैकेंसीज निकलती रहेंगी, तो जो जो सुंदर साथ चाहे उनमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपका बहुत प्रेम मिला, उसके लिए भी धन्यवाद। आइए चलते हैं श्री बीतक साहब के अति सुंदर प्रसंग की ओर। इसमें भी कोऑर्डिनेट करने के लिए कमलेश भाई जी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे कोई कॉल नहीं आया सुंदर साथ जी, केवल कमलेश भाई जी को ही कांटेक्ट किया गया है, हर एक सुंदर हंड्रेड परसेंट सुंदर साथ जी के द्वारा। जी आइए चलते हैं।
हाँ जी, भीम भाई जी का बहुत सुंदर प्रसंग चल रहा है सुंदर साथ जी। अब हम चलते हैं उन्हीं की बहुत प्यारी ये जो लीलाएं चल रही हैं यहाँ पे, हम सबको उनका आनंद लेना है सुंदर साथ जी। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे, भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो। श्री महामति कहिए साथ जी, भया चर्चा का वखत, अब तुम सुनियो चित्त दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। तो भीम भाई जी कहते हैं हम तो अक्षर ब्रह्म को ही सारा कुछ समझते थे, ये तो अक्षर के भी पार की बात बता रहे हैं। फिर किन की बात आई सुंदर साथ जी? गोविंद व्यास जी की बात आई, जिन्होंने 40 प्रश्नों के उत्तर जो ढूंढ रहे थे कब से, उनको समझ में भी नहीं आ रहे थे, श्री जी से समझकर अब दूसरों को समझा रहे हैं। अति अति सुंदर। और तब वचन विचारो रे मीठड़ी वल्लभाचार्य Waani की यहाँ पर बात आती है सुंदर साथ जी। वल्लभाचार्य मार्ग के ये देखे सुबोधिनी टीका में ब्रज रास की अखंड लीला का अति सुंदर महारास जी का वर्णन किया गया है वहां पे। आजकल सुंदर साथ जी श्री Krishna त्रिधा लीला में भी अति सुंदर नोट्स बनकर आ रहे हैं, ब्यूटीफुल क्वेश्चन आंसर्स। सुंदर साथ जी अभी भी समय है, you are missing something if you are not in सहयोगिता परिवार। जरूर इसमें कोई ना कोई रहस्य है। सुंदर साथ जी आज तक चर्चनी हुई, सहयोगिता साथ में ही हो गई, रिवीजन खत्म हुई, थोड़ी पोस्टपोन करनी पड़ी, फर्स्ट टाइम था सहयोगिता का, सब सुंदर साथ घबराए हुए थे, वो घबराहट दूर हुई। सुंदर साथ ने स्वयं बोला कि अब कीजिए सहयोगिता। चर्चनी के बाद रिवीजन 3 मंथ्स, फिर चली सहयोगिता। दूसरी बार हुई तो सुंदर साथ जी श्री Krishna त्रिधा लीला सहयोगिता फुल प्लान की गई, पूरी टीम्स बन गई, everything was going as per plans. पर तभी श्री बीतक साहब का समय आ गया, सुंदर साथ जी का आदेश हुआ बीतक साहब इस बार करनी है, और सहयोगिता बीच में ही रह गई। ऐसा क्या कारण था कि वो नहीं हो पाई? क्योंकि तब हम शायद 70 सुंदर साथ थे, 80 थे जो उसमें बैठने वाले थे, आज 120 से ऊपर सुंदर साथ हो चुके हैं। I think 130 से भी ज्यादा हो चुके हैं इस समय जो सहयोगिता में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो हाफ और बढ़ चुके हैं, 100% इंक्रीज हुआ। तो उनके लिए ये करना बहुत जरूरी था। और आज इतने देशों से कॉल्स आ रहे हैं, they are enjoying learning each and every activity of हमारे धनी जी। ब्रज में क्या किया था, रास में हमने उनके साथ क्या किया था, तो जरूर कोई रहस्य है सुंदर साथ जी इसके अंदर कि तब नहीं हो पाई, एक साल के बाद क्यों हो रही है ये सहयोगिता। मेहर सागर हुआ, बिल्कुल साथ में ही हो गई उनकी सहयोगिता की भी, श्री Krishna त्रिधा लीला की नहीं हो पाई, क्योंकि शोभा देखिए सुंदर साथ जी। इसलिए खूब खूब आनंद लेंगे, रिवीजन करते हुए, मेहनत करते हुए, सेवा करते हुए सुंदर साथ के चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। इनको कछु ना खुल ही 40 प्रश्नों का कितना सुंदर। अब दलाल वल्लभ, वल्लभ भाई दलाल ने क्या किया था, जरूर इनकी सेवा को याद रखना है। 40 प्रश्नों को परिश्रम पूर्वक लिखकर आ गए थे। अब गोविंद जी के मुख से ही वो चर्चा कहलवाई जाती है। अब दज्जाल का लश्कर खड़ा हो जाता है। जब भी दज्जाल का लश्कर खड़ा हो जाए तो समझिए काम बहुत जोरों शोरों से चल रहा है, सेवा बहुत जोरों शोरों से चल रही है। जब भी निंदा होनी शुरू हो जाए तो समझिए ऐसा कोई कार्य हो रहा है जिस पर सबकी नजर आ चुकी है। एक कीर्तन, अब मीठी वल्लभाचार्य वाणी का जो कीर्तन उतरता है, हमने वो पूरा कीर्तन, वो कीर्तन हमने पढ़ा। ये क्या कहते हैं, हे वैष्णवो, तुम्हारा सारा ध्यान नहाने धोने अच्छे कपड़े पहनने में बीत जाता है, तुम्हें पता भी है तुम कौन हो, कहाँ से आए हो। हमें बोल रहे हैं सुंदर साथ जी, हे अंगनाओ, तुम्हारा मूल घर कहाँ है? एक तरफ तो तुम ब्रह्मात्मा कहलाते हो, यहाँ उनको वल्लभाचार्य के अनुयायी कह रहे हैं, इशारा मेरी तरफ हमारी तरफ कर रहे हैं। दूसरी तरफ उनके द्वारा कही हुई अखंड ब्रज रास की बातें भी नहीं मानते हो, उल्टे सुबोधिनी टीका को ही गलत ठहराने लगते हो। जिस Krishna की तुम भक्ति करते हो तुम्हें मालूम भी है वो कहाँ है। कोई आवे लड़ने, कोई आवे निंदक, जब पावे दीदार तो ये रहा उनका विशेषण। तो क्या बन जाते हैं, कोई लड़ने की नजर से आ रहा है, इनसे तो लड़के आना है, ये क्या बताए जा रहे हैं, अखंड वृंदावन है उधर, अखंड ब्रजरास है उधर, कहाँ केवल ब्रह्म में हुई, क्या क्या बताते जा रहे हैं। वृंदावन तो यहीं पे है। कोई आवे निंदक, किसी से सहन नहीं हो रहा, वो निंदा करने ही आ जाते हैं। पर किसी भी नजर से आइए, कोई भी भाव लेकर आइए, आइए तो सही सुंदर साथ जी। जब पावे दीदार, उनका मेरे श्री जी का, मेरे धनी का दीदार पाते ही तब शुक्र कहवे हक की शुक्र है हमें लेकर आए यहाँ पे पार ब्रह्म, इनका दीदार कर लिया। कैसी भी नीयत से आइए, निंदा करने के बहाने, झगड़ा करने के लिए, किंतु जब वो Prannath जी का दर्शन पाते तो उनके मन की सारी भ्रांतियां, निंदा, झगड़ा, क्लेश सब से मुक्त हो जाते और पार ब्रह्म को ध्यान देते हुए कहते कि इनकी निंदा जो करे सो होवे ख्वार। एक बार सुनने तो आइए सुंदर साथ जी, फिर देखिए कि क्या होता है। हमारे श्री जी के दर्शन, उनकी चर्चा वाणी सुनकर तो देखिए। इनकी निंदा जो करे सो होवे ख्वार। ख्वार मतलब थक जाएगा, नाश हो जाएगा उसका। ये तो साध बड़े हैं, हैं तरफ धनी निर्धार। श्योरली वो पिया के प्रेम में डूबे रहते हैं, धनी जी के अंदर ही समाये रहते हैं, उसी में डूबे रहते हैं। ये तो बहुत बड़े संत महात्मा साधु उनकी नजर में जो नए नए आए हैं। हमारे लिए वो संत नहीं है, हमारे लिए महात्मा नहीं है सुंदर साथ जी, हम तो उनके कुछ और ही लगते हैं, हम तो उनकी अर्धांगिनी हैं, हमारे लिए तो प्राण प्रियतम है। कहते हैं जो इनकी निंदा करेगा वो ख्वार हो जाएगा, उसका नाश हो जाएगा, उसका विनाश निश्चित है। तो ध्यान से ये सुनने में तो बहुत आनंद आता है कि उन्होंने श्री जी के दर्शन किए और ऐसा कहा। हम कहीं निंदा तो नहीं कर रहे हैं ना, ख्वार हम भी हो जाएंगे सुंदर साथ जी। हम यदि ऐसा कार्य करेंगे जहां से पिया जी की वाणी निकल रही होगी, जिस मुखार बिंद से निकल रही होगी, यदि उसकी निंदा करेंगे तो ख्वार हो जाएंगे सुंदर साथ जी, नाश हो जाएगा, विनाश हो जाएगा। अपने लिए सबसे पहले हम सुधरे तो जग सुधरा। दूसरों पे, दूसरों पे जजमेंट नहीं देनी है, हु इज डूइंग व्हाट। हमारे पास इतना समय नहीं है अब, हमारे पास बहुत गिनती की सांसें, गिनती बांधी श्वासों श्वास बहुत कम बची हैं। तो अपनी चिंता करनी है सुंदर साथ जी, हमें निंदा नहीं करनी। चाहे पिया की बात कोई कर रहा हो, चाहे भगवान राम की बात कर रहा हो, चाहे बुद्ध जी की बात कर रहा हो, महात्मा बुद्ध की, चाहे तीर्थंकर जैन तीर्थंकर की बात कर रहा हो, किसी की भी, शिव जी की बात कर रहे हो, विष्णु जी की कर रहे हो, रिस्पेक्ट one. क्या सीखा सुंदर साथ जी उस दिन? स्तुति जी ने कितना सुंदर कहा, respect everyone but love only one. ये नहीं कि दूसरों की निंदा करनी शुरू कर देनी, हर एक से प्यार करना है, हर एक की रिस्पेक्ट करनी है। स्पेशली धनी जी की वाणी जिनके मुखार बिंद से निकल रही हो, उनकी निंदा नहीं करनी, उसका नाश हो जाएगा, बशर्ते उनकी रहनी भी अच्छी हो। निंदा अगर एक ना बड़ी, मैंने बड़ी प्यारी बात सुनी, कई बार ऐसा होता है कि जो आपको कांटे दे रहा है तो उसको कहते हैं फूल दीजिए। बहुत सुंदर कबीर जी लिखते हैं, जो तोके कांटा बुवे तुम उसको भी फूल दो। बड़ा मुश्किल होता है सुंदर साथ जी, रहनी में कहना बड़ा आसान होता है बट करना कितना मुश्किल है। It's okay, it's okay to be you, to be yourself. कांटे का फूल नहीं दिया जाता अभी, कोई बात नहीं, पर कांटे का जवाब कांटे में मत दीजिए। फूल की भी टर्न आ जाएगी धीरे धीरे। कांटे के बदले में कांटे बोने बंद कर देंगे ना, देखिए फूल उगने लग जाएँगे, अपने आप हम देने लग जाएँगे। थोड़ा सा समय लगेगा, वो समय स्वयं को देना है। कम से कम इतनी तरक्की, इतनी उन्नति जरूर करनी है कि कोई कांटे दे रहा है चुप कर जाइए, सहन कर लीजिए उनको, उनको कांटा मत दीजिए आगे से। धीरे धीरे आप फूल भी देने लग जाएँगे, देखिएगा अंदर फूल की सुगंधी आएगी, देंगे। तो हमने ऐसा नहीं बनना। ये तो साध बड़े हैं, ये तो बहुत अलौकिक, बहुत बड़े अलौकिक महात्मा हैं, हमेशा धनी की तरफ निर्धार प्रेम में डूबे रहते हैं। इस चौपाई के, अरे वाह स्वामी जी, मैंने नहीं पढ़ी होती सुंदर साथ जी, आजकल समय नहीं मिलता, कोई और ही मंथन चल रहा है। तीसरे चरण में जो श्री Prannath जी को साधु महात्मा शब्द कहा है, वो श्री Prannath जी के स्वरूप से अनजान प्रवाहियों का कथन है, जो अभी अभी आए हैं सुन के, निंदा की दृष्टि से आए थे, पर उनको लग रहा है बहुत बड़े संत हैं। हमने संत नहीं कहना, हमने महात्मा नहीं कहना। अपने पति को संत या महात्मा कहते हैं हम? पति को क्या कहा जाता है? प्रियतम। यहाँ के पति के लिए ये बात समझ में आती है, Rajji के लिए ये बात समझ में नहीं आती है। तारतम लेकर जागृत होने वाले सुंदर साथ ने सर्वत्र उनको अक्षरातीत माना है। हमारे लिए वो संत महात्मा से बहुत ऊपर हैं, जिनको अभी पहचान नहीं, बिल्कुल नए आए हैं, वो कह सकते हैं। इसी प्रकार श्री Prannath जी के स्वरूप के संबंध में तारतम वाणी या किसी जागृत आत्मा का ही कथन मान्य हो सकता है, प्रवाहियों का नहीं। यदि हम उनको संत या महात्मा के उस पे रखते हैं तो हम कौन है सुंदर साथ जी? हमारी पहचान अभी इतनी ही है, इतना इसका अर्थ ये है बस।
अपने को तोलते जाना है श्री बीतक साहब के साथ कि हमें कितनी पहचान, कितना हमारा प्रेमोमीटर बढ़ता जा रहा है, बस ये ध्यान रखना है। अगर तो ऐसे कर रहे हैं तो इतना है, आत्म रोग का बुखार इतना हुआ है, अगर इतना है थोड़ा सा पारा बढ़ चुका है। बीतक साहब सारा टेम्परेचर हमें समझाती जा रही है। सुंदर साथ जी, मानिक आवे दीदार को, मानिक भाई भगवान दास जी के साथ श्री जी के दर्शन के लिए आया करते थे। अरे वाह, मानिक तो नाम ही कितना प्यारा है। हमारे गुजरात के बड़ौदा के सुंदर साथ मानिक भाई के चरणों में भी कोटि कोटि प्रणाम करना चाहूंगी। जितनी सेवा वो कर रहे हैं सुंदर साथ जी, कभी सामने नहीं आते, गुप्त रूप से सेवाएं करते हुए ऐसे शिरोमणि सीनियर सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। यहाँ भी माणिक भाई सोहबत संग भगवान भगवान दास जी के साथ श्री जी के दर्शन करने के लिए आया करते थे। इनको चर्चा सुनते होए गई पहचान। जब इन्होंने Shri Prannath जी के मुखार बिंद से चर्चा सुनी तो उन्हें उनके वास्तविक स्वरूप की पहचान हो गई चर्चा सुन के। वास्तविक वास्तविक सुंदर साथ जी अभी आए हैं, सुनते सुनते चर्चा। कितने महीने रहे सुंदर साथ जी सूरत में, याद है आपको? या वर्ष रहे या हफ्ते रहे? किसी सुंदर साथ को याद है इस जगह पर कितने टाइम रहे हैं? जी, आईफोन के नाम से प्रणाम जी। I think Brinda दीदी होंगे
प्रणाम प्रणाम जी प्रणाम। सत्रह महीना सत्रह महीना।
जी, बिल्कुल अति सुंदर वृंदा जी। सत्रह कहीं और भी आया था, सत्रह दिन कहीं और भी आया था।
प्रणाम जी। सत्रह दिन जहाज में, जहाज जहाज में जाने के लिए वो तूफान हाँ, ऐसे कहीं कुछ हुआ सत्रह दिन।
बिल्कुल देखिए, हाँ जी, देखिए सुंदर साथ जी, ये प्रश्न के लिए हाथ नहीं खड़ा किया था उन्होंने, पॉइंट टू बी नोटेड।
खम्बा लिया, खम्बा लिया।
उन्होंने सिर्फ सत्रह महीने कहा यहाँ रुके हैं उसके लिए किया था, पर सुंदर साथ के हृदय में कोने कोने में बीतक साहब ही बीतक साहब दिखाई दे रही हैं इस समय। अति सुंदर। सत्रह दिन जहाज में जब ठट्ठा नगर से गए, वापस आना पड़ा ठट्ठा नगर में। अति सुंदर। यहाँ सत्रह महीने रहे हैं, मैक्सिमम कितनी चर्चा सुन ली होगी, कितने दिन कितने महीने सुन ली होगी, वास्तविक स्वरूप की पहचान हो गई। एक साल सुन ली होगी सुंदर साथ जी। हमें कितने वर्ष हो चुके हैं, क्या हमें उनके वास्तविक स्वरूप की पहचान हो चुकी है? माणिक भाई जी की तरह सुंदर साथ जी बहुत ध्यान से चर्चा सुननी है, बहुत ध्यान से सुन सुन के कोई फायदा नहीं होगा, होगा कोई फायदा नहीं होगा नहीं कहना चाहिए, it will benefit us for sure, पर उतना नहीं होगा जितना हम मांग रहे हैं Rajji से।
दीदार दे दो, मीठी मीठी बातें कीजिए, ये फायदा नहीं होगा सुंदर साथ जी यदि deepest core of the heart से इसको नहीं सुनेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंटली इसको हम अपने जीवन में उतारेंगे नहीं। यदि वो सुंदर साथ बीतक साहब में कर सकते हैं, जयराम भाई कर सकते हैं कि एक जयराम खड़ा रहा तो हम कितनी बार खड़े रहे हैं जब हमारे सतगुरु पे बात आई होगी या मेरे जीवन में स्वयं ऐसी बात आई होगी, कितनी बार हम ईमान पे खड़े हुए हैं और आगे होना है कि नहीं होना है। जो बीत गई वो तो बीत गई, पर आने वाले में कितने जयराम खड़े होंगे, कब कब हमारे अंदर के जयराम भाई जागेंगे, कब कब हमारे अंदर से चिंतामणि जी जागेंगे, अहंकार को तोड़कर फेंक देंगे। सब शिष्यों के सामने बोल दिया सुंदर साथ जी, मारो काले कुत्ते को। बहुत सुंदर सुंदर साथ जी शिष्यों को साथ लेकर जाते हैं, अकेले छुप के नहीं जाते हैं। वो क्या क्या सीखना है चिंतामणि जी से, क्या आज हम कर रहे हैं वो सब। भीम भाई जी से क्या सीखना है, अभी तारतम नहीं लिया सुंदर साथ जी धाम की लीला देखने लग गए। वाह सुंदर साथ जी। भैरव सेठ जी से क्या सीखना है, तीस का तीन दिन कब बनेगा हमारा। बिहारी जी इन समय पाती लिख भेजे कलाम। अब बिहारी जी के अंदर क्या चल रहा है, सबको तो रख लेते हैं ये, जिनको मैं निकालता हूं उनको ही ये शरण दे देते हैं, उनको पास में रख लेते हैं। अब तो इनको कुछ तो ना कंडीशंस लगानी पड़ेंगी, और ये कंडीशंस हर एक जिसके अंदर भी धनी ने लीला करनी होती है ना, कर रहे होते हैं, उन पे लगाई जाती हैं। सुंदर साथ जी कुछ बातें प्रत्यक्ष रूप से कही नहीं जा सकती, उनको समझ जाना चाहिए। जिस जिस तन से धनी जी की लीला होती है उन पर कंडीशन जरूर लगाई जाती है, तो समझ जाइएगा कि इनके अंदर कौन लीला कर रहा है। और ऐसी ही कंडीशंस होती हैं, थोड़ा बहुत हेर फेर हुआ है आज तक, सेम ही रही है तकरीबन तकरीबन सेम, शायद बीतक से इंस्पायर होकर ही वो सुंदर साथ कंडीशंस लिखते हैं आज भी। बिहारी जी इन समय पाती लिख भेजे कलाम, तीन बात का बंधेज हम किया इस ठाम। बिहारी जी श्री जी को पत्र के माध्यम से क्या लिखते हैं, पूरा अपना संदेशा भेज देते हैं कि अब धर्म को आगे बढ़ाना है ना, तीन बातों का परहेज करना पड़ेगा, बंधेज करना पड़ेगा। हम किया इस ठाम, मैंने डिसाइड कर लिया है, हम अपने मन की सारी बातें लिखकर भेज रहे हैं धर्म को सुव्यवस्थित रूप से चलाने के लिए। कौन सा धर्म, कौन सी सुव्यवस्था सुंदर साथ जी, जिनको चर्चा करनी भी नहीं आती, वो लिखकर भेज रहे हैं कि तीन नियम का प्रचलन मैंने किया है, मैंने निकाले हैं और तुमको मानने पड़ेंगे ये नियम। जिनके अंदर धनी की बैठक होती है वो ऐसे नियम नहीं बनाते सुंदर साथ जी। उनकी बैठक जहाँ होती है उनको रोकने के लिए ऐसे नियम बनाए जाते हैं और आज भी बनाए जाते हैं, बिलीव मी। सो तुम भी कीजियो, तुमको भी करने हैं ये नियम। उनको बोल रहे हैं, किनको बोल रहे हैं? हमारे श्री जी के लिए आई है ये पाती। ये बात बहुत सिरे, दोनों पातियों में डिफरेंस देखिए सुंदर साथ जी। एक पाती श्री जी की ओर से गई थी, ये क्यों बताया जा रहा है? Why are we doing Shri Beetak Sahab so thoroughly and deeply? क्यों इतना गहराई में जाके करना है? क्योंकि आज भी ये बातें दोहराई जा रही हैं। अपनी आँखें, अपने कान खुले रखिए सुंदर साथ जी। आपको क्यों रोका जा रहा है? किसी का कुछ नहीं जाएगा। साँसें आपकी हैं जो वेस्ट हो रही हैं, साँसें मेरी हैं, मेरा जीवन चला गया, किसी का कुछ नहीं जाएगा। मेरा जीव शरीर से बाहर खड़ा होके रोएगा कि फिर मैं इस बार फिर किसी योनि में जा रहा हूं, अच्छा भला पन्ना जी की तरहटी में जा सकता था। तब जिनके पीछे हम लगे हुए हैं, यदि सही रास्ता नहीं है तो क्या उस समय कोई आएगा उस जीव का रोना बंद करने के लिए? क्या उसको पन्ना जी की तरहटी में ले जा पाएगा वो जिनके पीछे हम लगे हुए हैं? जो कुकृत्य हम कई बार कर रहे हैं, कुकर्म जो कर रहे हैं, कोई नहीं आएगा सुंदर जी बचाने के लिए। अपनी आँखें अपने कान कैसे खुले रखेंगे? ये आँखें ये कान तो कब से खुले हुए हैं हमारे। अंदर की आँखें खोलिए सुंदर साजी। श्री बीतक साहब जो समझा रही हैं, श्री मुखवाणी जो समझा रही हैं, उन पे चलना है। वो होती है आँखों का खुल जाना कि नहीं, I think I need to change my path, मुझे रास्ता बदलना चाहिए, मैं सही रास्ते पे नहीं हूँ, क्योंकि मैं जिनके पीछे लगी हूँ या लगा हूँ वो बीतक साहब और श्री मुखवाणी के हिसाब से नहीं बता रहे या नहीं चला रहे। शरीरों में नहीं पड़ना सुंदर साथ जी, तनों में नहीं पड़ना, आत्मा को देख लीजिए, सुंदर साथ से प्रेम कर लीजिए। और जो ऐसे ऐसे नियम जहाँ बनते हो वहाँ नहीं जाना सुंदर साथ जी, क्योंकि अपनी यात्रा का ध्यान रखिए, वो बहुत जरूरी है। हर एक सुंदर साथ अपनी यात्रा पे ध्यान दीजिए। आप अपनी यात्रा पे ध्यान रखते रखते इतने सजग हो जाएँगे कि वो बिल्कुल कंफर्टेबली चलने लग जाएँगे, तभी तो उजाला फैलाएँगे आसपास। अपने से ही नहीं निकल पाएँगे तो क्या करेंगे, कैसे ब्रह्मांड में फैलेगा ये ब्रह्म ज्ञान? तो ये तीन नियम कौन से हैं? अपने सुंदर साथ में भी कहते लागू करो जो आपके साथ हैं।
ये बात कहते हैं तुम भी सो तुम भी कीजियो, ये बात बहुत सिरे, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये सिर पे लेने वाली बात है, चढ़ाने वाली, मतलब इज्जत देना है इसको। ये बात तुम उत करो, अपने सुंदर साथ में भी ये बात करो तो इत भी आन फिरे। तुम अपने सुंदर साथ में तीन नियमों का पालन कराते हो तो यहाँ पर भी इत भी जहाँ मैं बैठा हूँ उसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा। एक तो नीच जात को, ये पढ़ते हुए भी कितना दुख होता है सुंदर साथ जी, कैसी जाति पाति, बिहारी जी के प्रति कोई कटुता नहीं। आप जिनके भी पीछे चल रहे हैं, यदि कुछ गलत भी कर रहे हैं तो धनी की आज्ञा से कर रहे हैं सुंदर साथ जी, पर हमने पीछे नहीं चलना। उनके प्रति कोई कटुता का भाव कभी मन में नहीं आना चाहिए, ये भी श्योर कर लीजिए, क्योंकि हमारे हृदय में यदि कटुता आई तो हम कितने साल पीछे चले गए, हमें पता भी नहीं लगा कितनी मुश्किल से सतगुरु धनी खींच खींच कर लेकर आए थे, हम फिर वहीं के वहीं रह गए। किसी के प्रति कटुता नहीं, बस आगे बढ़ना है, रुके नहीं रहना, क्योंकि खड़ा हुआ पानी सड़ जाता है सुंदर साथ जी। हमें खड़ा हुआ पानी नहीं बनना, चरई वेती चरई वेती चलते जाना है आगे आगे। हमें एक वो छोटी सी लेक होती है ना, एक होती है आर्टिफिशियल लेक होती है सुंदर साथ जी, हमारे घर के पास ही। आर्टिफिशियल मतलब जो इंसान होते हैं ना उसमें पानी भरते हैं, उसमें एक अन-, आ, ऑटोमेटिक उसमें लगा होता है वो पानी, जैसे पूल होता है, स्विमिंग पूल को भरना पड़ता है खुद, तो ऐसे ही आर्टिफिशियल लेक्स भी होती हैं आजकल, झील, उसको भरना पड़ता है। तो उसको ना भरा जाए, उसका पानी ना बदला जाए ना, वो सड़ जाता है उसका पानी, मौसम के हिसाब से उसमें बदबू आने लगती। कहीं हम वो आर्टिफिशियल लेक तो नहीं बने हुए ना। हमें चलते जाना, हमें सागर में मिलना है। पहले नहर, फिर नदियाँ, फिर सागर का हमें लक्ष्य रखना है सुंदर साथ जी, खड़े नहीं रहना। ये ज्ञान कभी खत्म नहीं होता, तो आगे बढ़ते जाइए, जो जो पिया पिलाते जा रहे हैं पीते जाइए, ओपन रखिए अपना हार्ट। एक तो नीच जात को सुनाइयो नहीं तारतम, कहते हैं नीची जाति के किसी व्यक्ति को तारतम ज्ञान नहीं देना, तारतम ज्ञान की महिमा कम हो जाएगी इससे। ओहो। दूजे रांड स्त्रियों को, जिनके पति की मृत्यु हो चुकी हो, जो विधवा हो चुकी हो, उनको तारतम मत देना। क्यों नहीं देना सुंदर साथ जी? क्योंकि बिहारी जी धामधनी है, इसका मतलब उन्हीं की मृत्यु हो चुकी है, है ना, क्योंकि वो रांड है स्त्री, तो इसलिए उनको भी नहीं देना। तीजे कहें हम तुम, एक मैं तारतम दूँगा, एक तुम दोगे, हमारे अलावा और कोई तारतम भी नहीं देगा। ये तीन नियम बनाए हैं सुंदर साथ जी।
नीची जाति के किसी व्यक्ति को तारतम ज्ञान नहीं देना, दूसरा किसी विधवा स्त्री को नहीं देना। ये याद रखने हैं सुंदर साथ जी ये नियम, क्योंकि लागू होते हैं, ये पता होने चाहिए कहाँ लागू होते हैं और कहाँ से बच के रहना है। तीसरा नियम मेरे और तुम्हारे अतिरिक्त थोड़े से बदल दिए जाते हैं, वर्ड्स चेंज कर दिए जाते हैं, थोड़ी सी शब्दावली अलग होती है। और आजकल तीन नहीं होते, आजकल तो पूरा पेपर होता है सुंदर साथ जी, कोई अन्य व्यक्ति तारतम नहीं दे सकता। मेरे सतगुरु के साथ ये घटित हुआ है सुंदर साथ जी। ये तीन बात को जहूर की जो उत, मेरी क्या इच्छा है, तुम इन तीन नियमों को लागू कर दो, हुक्म दे दो इसका अपने सुंदर साथ में। धर्म उज्जवल देखियो, देखना जब ये तीन नियम लागू कर दिए जाएंगे तो हमारा धर्म कितना आगे चला जाएगा। धारा भाई को भी ध्यान में रखा गया है सुंदर साथ जी यहाँ पे, वो तारतम, क्योंकि वो भी चर्चा सुनाने लग गए थे, सुंदर साथ उनसे भी तारतम ले लेते होंगे। आया था ना कि सुंदर साथ को वो तारतम भी दे देते हैं, तो श्री जी ने कहा था जो चर्चा सुनाएगा वो तारतम भी तो दे ही देगा ना, उसमें क्या हर्ज है। पर वो बोलते हैं धारा भाई ने दे दिया, आप कहीं बाकी कितने ही सारे ना शुरू हो जाएं तारतम देना। तो धर्म को उज्जवल देखना, मैं उनका मोटिव तो ये है कि मैं ही आगे रहूं, मिहिर राज जी को तो आगे करना पड़ रहा है, Prannath जी मैं कह नहीं रही क्योंकि उनके लिए वो Prannath जी है नहीं, उनके नजरिए से देखें तो मिहिर राज दे दें चलो इनको, क्योंकि चर्चा वो सुनाते हैं, क्या किया जाए, इनको तो लेके चलना पड़ेगा साथ में। धर्म उज्जवल देखियो, कोई करे ना निंदा कित, हमारे धर्म की कभी निंदा नहीं होगी यदि ये थ्री रूल्स हम अप्लाई कर देना अपने धर्म में, कभी निंदा नहीं होगी। भावार्थ लिखते हैं हमारे प्यारे सतगुरु श्री राजन स्वामी जी, पंथ या संप्रदाय धर्म रूपी वृक्ष की शाखाएं हैं, किंतु बोलचाल की भाषा में प्राय पंथ को धर्म कहकर संबोधित कर दिया जाता है। इस चौपाई के तीसरे चरण में यही भाव व्यक्त किया गया है, धर्म उज्जवल देखियो। पंथ विभिन्न पुरुषों द्वारा चलाए जाते हैं, किंतु धर्म का प्रवाह अनादिकाल से है और अनंत काल तक रहेगा। पंथ उसका पार्ट होते हैं, चलाए जाते हैं। धर्म रूपी सत्य के सागर से कुछ मणियों को लहराने वाली लहरें, ध्यान दीजिएगा, धर्म रूपी सत्य के सागर से कुछ मणियों को लहराने वाली लहरें सागर नहीं बन सकती। धर्म का पार्ट है पंथ। धर्म या सत्य को किसी समाज या राष्ट्र, क्षेत्र या जाति विशेष के बंधन में नहीं बांधा जा सकता। जैसे कि सत्य बोलना धर्म का लक्षण है, तो सत्य बोलना चाहे कोई भी राष्ट्र हो, कोई भी क्षेत्र हो, कोई भी जाति हो, कोई भी समाज हो, that is dharma for everyone.
उसको बांधा नहीं जा सकता। जैन, बौद्ध, Sikh, श्री Krishna Pranami, यहूदी, इस्लाम आदि पंथ हैं, धर्म नहीं है। ये बात धर्म हिंदू है सुंदर साथ जी, ये बात और वैसे भी हिंदू और उसमें भी नहीं बांटा जा सकता उसको तो, क्योंकि सत्य सत्य होता है। हिंदू, Sikh, ईसाई, मुस्लिम सबके लिए सत्य एक ही रहेगा, वो नहीं बदला जा सकता सुंदर साथ जी। ये बात पाती की तुम सुन के, ये बात पाती की सुन के श्री जी लिखी खबर। एक बार पहले भी पाती लिखी थी श्री जी ने, आपको याद है ना? कौन लेके गया था उस पाती को? सुंदर साथ जी को याद है? नलिए से एक पाती लिखी गई थी, उसको कौन सुंदर साथ बिहारी जी तक लेके गए थे? जी किरण दीदी प्रणाम जी।
नाम जी चिंतामणि जी ले गए थे।
उसके पहले
पहले विश्वनाथ जी।
विश्वनाथ जी लेकर गए थे और फिर चिंतामणि जी उर्फ श्यामल दास जी लेकर गए थे, जब राइट आंसर उसका आया था कि मैं आ रहा हूँ।
हाँ।
तो पहली पाती में क्या लिखा गया था? जागनी की सारी न्यूज दी गई थी, मैं यहाँ गया, मैं दीप बंदर में गया, मैं वहाँ पे मिला, किस किस को मिला सुंदर साथ जी, उसको दोहराएँगे एक दिन फिर से, है ना। ये यात्रा हमें याद रहनी चाहिए। भैरव सेठ से मिला, मैं इनसे मिला, महावजी भाई से मिला, तो वो सारा वृत्तांत उसमें लिखा गया था। Answer was a complete no, I don't have time. कहते हैं मेरे पास इतना समय नहीं है, नहीं आ रहा मैं। जैसे ही दूसरी बार भेजा गया चिंतामणि जी को, श्यामल जी को भेजा गया, श्यामल दास जी को, तब आता है राइट, हाँ जी मैं अभी आ रहा हूँ। क्यों? क्योंकि उसमें आभूषणों की, धन की बात की गई थी। बिहारी जी दौड़े चले आए थे उन पत्र को देखकर। अब बिहारी जी की ओर से पत्र लिखा जा रहा है, इनकी तरफ से कोई जागनी की सूचना नहीं है। क्या है? तीन नियम, ये नियमों को तुमको पालन करना है। ये अंतर होता है सुंदर साथ जी। यदि इस अंतर को देख कर भी, यदि आज के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में मैं कह रही हूँ सुंदर साथ जी, यदि देख कर भी हम नहीं सही राह पकड़ते हैं तो सोच लीजिए नुकसान किसका हो रहा है, लॉस किसका हो रहा है। और अंत में जब खड़े होंगे तो कंप्लीटली लॉस्ट कौन खड़ा होगा? क्या जिनके भी पीछे हम जा रहे हैं, जो धनी जी की ही आज्ञा से वैसा पात्र निभा रहे हैं, क्या कोई बचाने आएगा? सुंदर साथ जी उस समय कहेगा कि चलो कोई बात नहीं, दूसरे शरीर में मत प्रवेश करो, आओ तुम्हें पन्ना जी की तरहटी में ले चलूं। पिछले जन्मों में भी नहीं हुआ, अब भी नहीं होगा सुंदर साथ जी। इसलिए बहुत बहुत ध्यान रखना है। बिहारी जी द्वारा ये बात पाती की सुन के श्री जी लिखी खबर। अब बिल्कुल अपना पॉइंट टू द पॉइंट बता रहे हैं, इधर उधर का कुछ नहीं।
हमेशा सुदृढ़ खड़े होकर नम्रता पूर्वक, प्रेम पूर्वक अपना पॉइंट बताते हैं श्री जी। ये मैंने बहुत सुंदर सिखापन लिया इस बार श्री बीतक साहब से, डरना नहीं है, अपना पॉइंट पूरा रखना है, पर लहजे में, दिल में नम्रता और प्रेम भरपूर बनाए रखना है, कोई भी कटु भावना लेकर कोई उत्तर नहीं देना है। तुम बाहिर दृष्टि छोड़ के देखो अंतर की नजर। इस पत्र को पढ़कर Prannath जी ने इसका उत्तर लिखकर क्या भेजा, बिहारी जी यदि आप बहिर्मुखी दृष्टि को छोड़कर अंतर्मुखी दृष्टि से देखें, कोई नीची जाति दिखाई नहीं देगी, कोई रांड स्त्री विधवा स्त्री दिखाई नहीं देगी, कोई हम तुम दिखाई नहीं देंगे। जो ज्ञान दे रहा है उसको देने दीजिए, तारतम जो उजाला फैला रहा है। बाहर के शरीरों को देखकर डिसाइड मत कीजिए कि तारतम किसको देना है। धर्म के वास्तविक स्वरूप का बोध होगा, धर्म उज्जवल कैसे होगा ये पता लगेगा। जवाब तीन बात का हम तुम्हें लिखो बनाए, ताको विचार कीजियो श्री देवचंद्र जी राह चलाए। कहते जो तीन नियम आपने बनाए हैं ना, अब मैं आपको लिख कर उनका उत्तर बताता हूँ। ताको विचार कीजिए, उस पे विचार जरूर कीजिएगा। श्री देवचंद्र जी राह चलाए, देवचंद्र जी ने जो राह चलाई है उसमें ये तीनों नियम उन्होंने कभी अप्लाई नहीं किए। क्यों? मुस्लिम स्त्री को तारतम दिया था ना सुंदर साथ जी, वो तो आगे से पढ़ते हैं उसमें क्या क्या किया उन्होंने। और सुंदर साथ जी मुझे एक बात और याद आई, श्री Krishna त्रिधा लीला में सुंदर साथ जी का एक प्रश्न था, परम धाम में नाम होते हैं कि नहीं होते। सुंदर साथ के भी यहाँ बड़े प्यारे प्यारे नाम आ रहे हैं, अभी एक और का नाम आएगा, देवचंद्र जी ने किनको तारतम दिया था। तो परम धाम में नाम होते हैं कि नहीं? फॉर श्योर परम धाम में यहाँ के शब्दों के जो यहाँ प्रचलित नाम है वो नहीं होते हैं। इंद्रावती जी नाम वहां नहीं होता है सुंदर साथ जी, सुंदरबाई नाम वहां नहीं होता है। वहां प्रेम की अलग ही भाषा कैसे पुकारते होंगे पिया जी, कौन से नाम होंगे वो वही जानते हैं। यहाँ पर ये नाम कब धराए गए? A beautiful example, a Sundar Saath asked that question, इसलिए मैं बोल रही हूँ। यहाँ पर जब देवचंद्र जी के साथ हम सब उतरे, रूह अल्लाह मिसल गाजियों मोमिन उतरे तब, ये वो वाली चौपाई के बाद जब आता है सुंदर बाई नाम धराया तित, तो जब उनका नाम सुंदरबाई धराया तो साथ में ही नामकरण हम सब आत्माओं के हो गए। जैसे ही श्यामा जी के सिंदूर डालते हैं ना, वहां पे हम सब सखियों की मांग भर जाती है। जैसे ही उनका नाम इस काल माया में धराया गया, हम सब सखियों का नामकरण कर दिया गया। यानी काल माया की इस तीसरे ब्रह्मांड की बात हो रही है।
पहले ब्रज में नाम कोई और थे, वो कंटिन्यू नहीं हुए क्योंकि इंद्रावती जी का नाम मानक दे था, उससे पता लगता है कि कंटिन्यू नहीं हुए। रास में योग माया की भूमिका में हमें नाम नहीं चाहिए सुंदर साथ जी। यहाँ पर आकर जब धराए, अब रास में नाम लिखे क्यों गए? अब अगर वहां नाम नहीं थे तो इंद्रावती क्यों लिखा गया उसमें? फिर अभी बताती हूँ। सपोज मैंने अपने बेटे का नाम, मुझे किसी ने कहा, सपोज ऐसा होता नहीं है, हम तो मुहूर्त वगैरह मानते ही नहीं है। सपोज हमारी फैमिली में कस्टम है कि अपने बच्चे का नाम हम छह महीने का जब वो हो जाता है तब रखते हैं, ठीक है। छह महीने तक मेरे बेटे का कोई नाम नहीं था, उसको बेटा बेटू ऐसे ही करके पुकारते थे, फॉर एग्जाम्पल। अब, अब मैं उसके, फिर उसका नाम रखा गया आत्मन। अब मैं उसके बारे में जब बात करती हूँ किसी के साथ भी, जब वो दो महीने का था, उसका नाम तब आत्मन नहीं था, उसका कोई नाम नहीं था, वो उसको बेटा ही कहकर पुकारा जाता था। पर मैं अब उसके बारे में यदि कोई बात किसी से करती हूँ तो मैं बोलती हूँ आत्मन जब दो महीने का था ना तब वो ऐसे करता था, आत्मन जब तीन महीने का था ना तब उसने ये करना शुरू कर दिया, तब उसका नाम आत्मन नहीं था। पॉइंट टू बी नोटेड। जब आत्मन चार महीने का था ना तब उसने खाना थोड़ा सा सॉलिड खाना शुरू कर दिया था, उसको मैं ये पीस के खिलाया करती थी। आत्मन तब उसका नाम नहीं था, पर अब उसका नाम रखा जा चुका है। अब हम उसकी पुरानी बात भी करेंगे तो आत्मन बोलकर ही करेंगे सुंदर साथ जी। तो श्री मुखवाणी कब लिखी गई? श्री मुखवाणी हबसा में उतरनी शुरू हुई, रास ग्रंथ वहां लिखा गया, तब तक रास घटित हो चुकी हैं। अब आप उस रास के बारे में बात करेंगे, हमारे नाम धराए जा चुके हैं, अब हम बिना नाम के बात नहीं करेंगे। जब रास हुई तब कोई नाम नहीं था। अब कैसे समझाएं इंद्रावती जी और केसर बाई का ऐसे झगड़ा हुआ, कौन सखी बेहोश होके गिर गई, कौन सामने खड़ी रही। तो दिस इज द डिफरेंस कि जब ब्रह्मवाणी उतरी तब तक हमारे नाम धराए जा चुके थे। अब कोई भी बात ब्रह्मवाणी में की जाएगी, चाहे वो रास की हो, ब्रज में तो ऑलरेडी नाम होते थे तो वहां अप्लाई नहीं होंगे। सुंदर साथ जी कितनी सुंदर ये बातें हैं, ध्यान दीजिएगा। और परम धाम में प्रेम की मूक भाषा या प्रेम की अपनी ही भाषा होती है कि पिया नाम ले लेके पुकारते हैं, क्योंकि वहां ये शब्द पहुंचते ही नहीं है यहाँ के। ऐसे ही मसाला मिसाल दे देकर पहाड़ भी यहाँ बोला गया, सागर यहाँ बोला गया सुंदर साथ जी, वहां तो अथाह है सब कुछ, शब्दों से परे है हमारा परम धाम। ताको विचार कीजियो। मैंने भी श्री Krishna त्रिधा लीला देखनी शुरू की है, अभी तो डे एट पे ही पहुंची हूँ, मैं आपसे बहुत पीछे हूँ। कहते हैं इन, इन उत्तरों पे विचार कीजिएगा जो देवचंद्र जी ने राह चलाई थी, उनने जात भेष को, उन्होंने जाति को, वेशभूषा को भान डारिया सीस।
उन्होंने सिर बाँध दिया इन जाति पाति और वेशभूषा को। सुंदर साथ जी, वेशभूषा का शीस हमने बाँध दिया है, ध्यान देना है। कोई छोटी जाति का कोई सुंदर सा जिनके पास थोड़ा उनका कारोबार कम चलता हो, थोड़ा धन कम हो, थोड़ी वेशभूषा वो थोड़े से कम ऐसे कपड़े पहनते हो, हमने भांडारिया शीस है या हम अभी भी उसी में फंसे हुए हैं? देवचंद्र जी ने ये चलाया है, कहने को हम ब्रह्मात्माएँ कहलाते हैं, ये हमारे पे घटाना है सुंदर साथ जी। ये पाती लिखी जरूर बिहारी जी को गई है, पर एक एक बात मेरे कारण लिखी गई है, ये सोच के चलना है। हमने भी जाति पाति या किसी भी प्रकार का भेद नहीं करना सुंदर साथ में, सेम प्यार करना है सुंदर साथ जी सबको। तब तो हम युगल स्वरूप की बैठक हर एक में देखते हैं, एक से प्यार करते हैं दूसरे से नहीं करते तो नहीं देखते। भान डारिया शीस देखियो जित अंकुर को, कहते हैं जहाँ उन्होंने अंकुर देखा परम धाम का, परम धाम की आत्म तित करी बख्शीश, उन्होंने ऊपर की वेशभूषा नहीं देखी। हम तो अंकुर नहीं देख पाते ना सुंदर साथ जी, हम तो नहीं देख पाते किनके अंदर ब्रह्मात्मा है किनके अंदर नहीं है, तो हमें सबसे प्यार करना है। इसलिए तित करी बख्शीश कहते हैं उनका द्वार सबके लिए समान रूप से खुला हुआ है। सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी ने जिसके अंदर परम धाम का अंकुर देखा, अंदर की वस्त देखनी है, दिल गवाही देता है सुंदर साथ जी, उसे परम धाम की निधि का तारतम ज्ञान दिया। इस चौपाई के दूसरे चरण में सिर तोड़ देना, सिर भानना एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है अस्तित्व समाप्त कर देना, नष्ट कर देना। किसी की वेशभूषा से, किसी की जाति से मत देखिए, पता नहीं वो कितने अंदर उतरे हुए हों, हम कौन सा गुनाह कर रहे हैं वो नजर से उनको देख के। सुंदर साथ जी बहुत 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 सुंदर बीतक साहब रोज नए सिखापन हमको देते हुए यदि अभी भी कर रहे हैं सुंदर साथ जी, आत्म जागृति की राह कोई आसान राह नहीं होती है, बहुत ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे प्रेम के सौदे होते हैं, ये ये जाति पातियाँ बहुत नीचे रह जानी चाहिए, ये भेदभाव बहुत नीचे, इनसे कहीं ऊपर उठकर ये स्टार्ट होता है सुंदर साथ जी। हमारे जो कबीर जी है ना, कहाँ की योग माया से आई हैं उनकी भी क्या कहते हैं, कहते हैं जो प्रेम करता है ना, वो सब कुछ न्योछावर अपना कर देता, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सी जाति, वो इस सबसे परे हो जाता है। अहंकार को अपना भान दिया जाए ना, फिर कुछ नहीं दिखाई देता, ऊपरी ऊपरी कुछ दिखाई नहीं देता, अंदर की वस्त अपनी भी और सामने वाले की भी दिखाई देने लग जाती है। कैसा होता है प्रेम करने वाला? प्रेम प्याला जो पिए शीश दक्षिणा दे, लोभी शीश ना दे सके, नाम प्रेम का ले। कहते हैं वो खाली नाम लेता रहता है कि प्रेम करना है, प्रेम पाना है, मुझे प्रेम दे दीजिए, पर जब तक शीश नहीं दिया, काट के सिर नहीं देना सुंदर साथ जी, अहंकार देना है, उसको वार देना है, उसका नारियल फोड़ देना है। इस बार जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी पन्ना जी, घर बैठे फोड़ सकते हैं सुंदर साथ जी उस नारियल को, आज अभी फोड़ा जा सकता है, इसी क्षण उसको उसका सिर भाना जा सकता है अहंकार का। तो हमने ऐसा प्रेम मांगने वाला नहीं बनना सुंदर साथ जी जो ये शीश दे ना सके, स्वयं को संपूर्ण समर्पित समर्पण की राह पर ना ले जा सके। ऐसा प्रेमी तो कहलाते रहेंगे, बस खुद को ही उपमा देते रहेंगे, मिलेगा कुछ नहीं इससे। इसलिए बहुत ध्यान से पग पग धरना है। कहते हैं सो देखो तुम जाहिर खोजी बाई मुसलमान, और एक तो वो मुसलमान थी, नीची जाति की थी, ऊपर से रांड स्त्री भी थी। बताइए एक में ही दोनों ये समाये हुए थे, फिर भी उनको तारतम दिया गया। सो देखो तुम जाहिर खोजी बाई मुसलमान, और ओ स्त्री रांड थी, बक्सियो रही बाई वासना जान। रही बाई की वो वासना थी उनके अंदर। बताओ इनको आप नहीं दोगे तारतम तो कितनी तो आत्माएं ही रह जाएँगी। इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण ले लीजिए कि खोजी बाई एक मुसलमान महिला थी और वो विधवा भी थी, फिर भी सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी ने उसे परम धाम की आत्मा पहचान कर तारतम दिया। इसमें नीची जाति नहीं लिखा हुआ, इसमें दो सिर्फ रांड स्त्री की इसमें आता है सुंदर साथ जी। सो ए बात तुम देखी है उनकी दृष्ट जात भेष पर नाही। इससे पता लगता है कि उनकी दृष्टि जाति और वेशभूषा पे नहीं थी कि मुसलमान का वेश पहना हुआ है। जित देखो अंकुर धाम को गिनो ऊंच नीच ना ताही। ये हमें भी सिखा रहे हैं सुंदर साथ जी।
जो सुंदर साथ की जमात में शामिल हो गए, मैं तो कहती हूँ उससे भी बड़ा दायरा कीजिए सुंदर साथ जी, पूरे ब्रह्मांड में ऊंच नीच जाति पाति से ऊपर उठिए, सबको एक प्रेम की नजर से देखना शुरू कीजिए, एक सद्भाव की नजर से देखना और उनके साथ व्यवहार भी वैसा ही करना शुरू कीजिए। इसी को तो रहनी कहते हैं। अब ये बात सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी की जागनी में आपने अपनी आंखों से देखी है ना कि उनकी दृष्टि किसी जाति विशेष या वेशभूषा पर नहीं थी। उनका ये स्पष्ट सिद्धांत था कि जिसके अंदर भी अंकुर धाम को, परम धाम का अंकुर होता है, उसे किसी ऊंच या नीच जाति के बंधन में नहीं बांधना चाहिए। शरीरों को देखना ही नहीं है सुंदर साथ जी। भारतीय संस्कृति में वर्ण व्यवस्था कर्मणा है, जन्मना नहीं। जन्म से कोई छोटा बड़ा नहीं होता, जैसे कर्म करते हैं ना वैसा होना चाहिए। पर इस समय दुर्भाग्यवश हिंदुओं में बारह सौ जातियां हैं, जबकि वर्ण चार ही हैं। आगे आगे जातियां बनाते जा रहे हैं और ये वर्ण कर्म के अनुसार होते हैं, जन्म के अनुसार नहीं होते। Gita में योगेश्वर श्री Krishna कहते हैं, देखिए श्री Krishna जी को कितनी कितने प्यार से योगेश्वर श्री Krishna कहते हैं, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टा गुण कर्म विभागशः, अर्थात चारों वर्ण, चातुर्वर्ण्यम, चारों वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, मया सृष्टा गुण कर्म विभाग है। गुण कर्म से उनके विभाग निश्चित किए गए थे, पर उसको कहीं और ही ले गया हमारा समाज। कर्म से होते हैं, जन्म से नहीं। इसी प्रकार मनुस्मृति में भी कहा गया है, शूद्रो ब्राह्मणतामेति ब्राह्मण चैव शूद्रताम क्षत्रिय जातमेवंतु विद्या विद्या द्वैश्यास्थैव च। मनुस्मृति टेन बाय सिक्सटी फाइव, दस श्लोक और उनका स्कंद और श्लोक शायद है दस और पैंसठ। अर्थात ब्राह्मण कुल में उत्पन्न होकर यदि उसका गुण कर्म स्वभाव क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र के अनुसार है तो उसे राज सत्ता के द्वारा शूद्र बना देना चाहिए। जो वो करते हैं, जो कर्म वो कर रहे हैं, वैसा बना देना चाहिए। ओहो सुंदर साथ जी, ये तो ऐसा लगा जैसे हमारे लिए ही बताया गया। हम जाति पाति में विश्वास नहीं करते, पर ये तो ऐसा लगा सुंदर साथ के घर में उत्पन्न होकर यदि उसका गुण कर्म स्वभाव जीव सृष्टि जैसा है तो उसको ऐसा ही बना देना चाहिए। मैं अपने बारे में बात कर रही हूँ सुंदर साथ जी।
सुंदर साथ के घर में जन्म तो जरूर ले लिया, पर हमारा स्वभाव, हमारी रहनी, हमारा प्रेम हमारे अंदर का क्या दर्शा रहा है, ठप्पा नहीं लग सकता ब्रह्म सृष्टि का। उस घर में जन्म लेके भी सुंदर साथ नहीं बन सकते, तारतम लेकर भी सुंदर साथ जी कितनी आत्माएं हैं, गिनी चुनी आत्माएं हैं। अपनी रहनी सुधार लेंगे तो धनी के दर्शन हो सकते हैं, नहीं तो वही बना दिया जाएगा। फिर फिर जीव वहीं का वहीं खड़ा होगा बेचारा, आत्मा फिर सतगुरु उसको लेने नहीं आएँगे। आत्मा का दोष क्या है? जीव की नजर बस उधर मुड़ गई है उसकी तरफ और स्वयं को जीव भाव में स्थित पा रही है, उसका दोष लग गया है बस। इसी प्रकार यदि कोई व्यक्ति शूद्र कुल में है पर गुण कर्म स्वभाव ब्राह्मण क्षत्रिय या वैश्य के समान है, तो उसे उस वर्ण में स्थापित कर देना चाहिए। जो प्रवाही हैं, जो जानते ही नहीं है, पर वो रहनी में आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं सुंदर साथ जी, ब्रह्मवाणी से रहनी में आ रहे हैं, चाहे अभी तारतम भी ना लिया हो, वो सुंदर साथ कहलाएँगे। सुंदर साथ में हो कर भी ऐसी रहनी पर चलना जो जीव सृष्टि की रहनी से भी गई गुजरी हो, तो सुंदर साथ जी स्वयं डिसाइड करना, अपना पैमाना Rajji पकड़ा रहे हैं, बीतक साहब पैमाना है, वो बताती हैं कि कितने गुण कितने लक्षण तुम में कैसे हैं, स्वयं डिसाइड करते जाना, पूछना मत, किसी से पूछना मत कि मुझे दर्शन कब होंगे, मेरी चितवन क्यों नहीं लगती, किसी से मत पूछना। ये पैमाना बीतक साहब हमें कुंजी खोल के बता रही हैं, वो कुंजी बहुत सुंदर हरकत ले रही है। अब सारा ताला जो है ना, सारे संशयों का ताला कैसे धीरे से खोल के दीदार का वो खोल देगी ताला, पर रहनी के हाथों से उसको खोलना पड़ेगा, वो कुंजी नहीं घूमेगी नहीं तो। गुह्य सूत्रों में भी यही बात कही गई है, धर्मचर्या जघन्यो वर्णः पूर्वं वर्म वर्ण मापद्यते जाति परिवृत। उ अधर्म चर्या और अधर्म जो करते हैं, पूर्वो वर्णो जघन्यम जघन्यम वर्णमापद्यते जाति परिवृतौ। आपस्तंभ सूत्र प्रश्न दो पद्य पांच प और क मुझे पता नहीं है, सूत्र दस और ग्यारह अर्थात धर्म का आचरण करने से निम्न वर्णों के लोग उच्च वर्ण को प्राप्त होते हैं। और ये हम पे है सुंदर साजी, जाति पाति पे ना लेके जाओ इसको, खुद पे अप्लाई करना है।
रहनी में आने से जो जो लक्षण सुहागनियों के लिखे हुए हैं, जीव सृष्टि, जीव सृष्टि मतलब प्रवाही, हमें नहीं पता उनमें जीव सृष्टि है या वाकई उनमें ब्रह्म सृष्टि विराजमान है। धर्म का आचरण जो कर रहा है, रहनी पे जो उतर रहा है, वो चाहे प्रवाही हो चाहे Rajji को जानते ही नहीं अभी, हो सकता है उनके अंदर ब्रह्म सृष्टि हो, वो उच्च वर्ण को प्राप्त हो जाएँगे। सुंदर साथ जी जीव सृष्टि होते हुए भी धनी के दर्शन को प्राप्त कर लेंगे अगर वो ब्रह्म सृष्टि नहीं भी है। ईश्वरी सृष्टि हो, जीव सृष्टि हो, वो पिया के दर्शनों को प्राप्त कर लेंगे। और हम अधर्म का आचरण करने, रहनी इतनी निम्न रहनी पर चलते चलते तरसते रह जाएँगे, पूछते रह जाएँगे पिया कब दर्शन दोगे। उच्च वर्णों के लोग ब्रह्म सृष्टि का ठप्पा लगाए हुए भी निम्न वर्णों को प्राप्त हो जाते हैं। इस जन्म में दर्शन नहीं होंगे, रहनी सुधारनी ही पड़ेगी, दैट इज मस्ट। बाकी कल करेंगे सुंदर साथ। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, क्षमा चाहती हूँ एक मिनट ऊपर हो चुका है। प्रणाम जी। तो शब्द जो भी गलत लगा हो आपको या जो भी दुख गया हो हृदय, उसके लिए क्षमा कीजिएगा। मेरे जीव के लिए ये बहुत जरूरी है सुंदर साथ जी। प्रणाम जी।